नमस्कार, मैं MahaVastu आचार्य रूपम गर्ग। जैसे मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में कहा था कि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे नॉर्थ दिशा को बैलेंस करने के बाद 2D 3D remedy लगाकर आप अपने जीवन में अत्यंत धन, सुख, समृद्धि कैसे पा सकते हैं। सबसे पहले आपको नॉर्थ दिशा को बैलेंस करना है, फिर वहाँ पर आप धन के देवता कुबेर जी को स्थापित कर सकते हैं। कुबेर जी ब्रह्मांड में जितने भी खजाने हैं उनके मालिक हैं, देवताओं में सबसे धनी हैं, अलकापुरी में निवास करते हैं। उनका कार्य क्षेत्र है कि विश्व में अत्यंत धनी लोगों का निर्माण करना। कुबेर जी के 3 पैर होते हैं, 8 दांत, मोटी आंखें, गोल मटोल, भारी भरकम पेट होता है। हंसमुख और प्रसन्न चित्त वाले कुबेर जी आपके एक्शंस को वो ग्रोथ और मनी में कन्वर्ट करते हैं। उनके पास एबिलिटी है कि वो आपके जो एक्शंस हैं उनको वो धन और समृद्धि में बदलते हैं। उनको आप नॉर्थ में टेबल पे रखिए। कुबेर जी की पूजा नहीं की जाती, इनको धूप दीप नहीं दिखाया जाता। दूसरी रेमेडी आप नॉर्थ में क्या लगा सकते हैं? ग्रीन सीन। ग्रीन सीन की पेंटिंग आप नॉर्थ दिशा में लगा सकते हैं। लहलहाती हुई फसलें या हरे भरे घने जंगल का सीन आप लगा सकते हैं। इससे आपको करियर में, बिजनेस में नए-नए अवसर मिलेंगे। अगर आपको बिजनेस में ऐसा लग रहा है कि आपका बिजनेस एक दायरे में सिमट के रह गया, तो आपको नई अपॉर्चुनिटीज़ दिलाने में मदद करेगा ग्रीन सीन। तो आप अपने नॉर्थ में ग्रीन सीन लगाइए। अब हम बात करते हैं कि स्पॉटलाइट, आप नॉर्थ दिशा में स्पॉटलाइट लगा सकते हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके सारे एफर्ट्स करने के बाद भी आपके पास नई अपॉर्चुनिटीज़ नहीं आ रही, तो आप नॉर्थ को एक्टिव करने के लिए, नॉर्थ जोन को एक्टिव करने के लिए वहाँ पर एक स्पॉटलाइट लगाइए, फिर आपके पास नए अवसर आने शुरू हो जाएंगे। अगर आपके करियर में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव आ रहे हैं, आपके पुराने क्लाइंट आपसे दूर भाग रहे हैं, आपकी नौकरी चली गई है और आपको परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, तो आप नॉर्थ में एक ब्लू कांच की बॉटल लीजिए, उसमें मनी प्लांट लगा दीजिए, आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ आनी शुरू हो जाएंगी। ये छोटी-छोटी 2D 3D remedy करने से आपके पास कैसे अपॉर्चुनिटीज़, सक्सेस आ सकती है, आप देखेंगे। नमस्कार।
हर घर होगा।